मैं स्वागत करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पे। आज हम लोग बात करने जा रहे हैं RHFL share के बारे। इसका पूरा नाम है RELIANCE HOME FINANCE LTD। और हम लोग न्यूज़ की बात करें तो इसमें कोई लेटेस्ट न्यूज़ नहीं है। हम लोग पहले हाई लो और रिटर्न के बारे जानेंगे और उसके बाद इस वीडियो को आगे बढ़ाएंगे। चार्ट रीडिंग करके फिर हम लोग जानेंगे इसका टारगेट और स्टॉप लॉस। तब तक बने रहे। एक मंथ की रिटर्न की बात करें तो चौदह परसेंट की पॉजिटिव रिटर्न है। एक ईयर की रिटर्न की बात करें तो एक सौ इक्यावन परसेंट की पॉजिटिव रिटर्न है। बावन वीक की लो की बात करें तो एक रुपये चालीस पैसा है। बावन वीक की हाई की बात करें तो छः रुपये पैंसठ पैसा है। ठीक है फ्रेंड, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ बता देना चाहता हूँ। फर्स्ट ये कि अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सेकंड ये कि अगर आपको चार्ट ट्रेडिंग करने नहीं आता या ट्रेडिंग करने में कहीं भी कोई भी दिक्कत आती है तो आप लोग मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं और आप लोग आसानी से ट्रेडिंग करना सीख सकते हैं। मैं थ्री आवर से लेके मंथली कैंडल तक एनालाइज करके आपको टारगेट बताने जा रहा हूँ। इसका थ्री आवर पे फर्स्ट टारगेट होगा चार रुपये पचपन पैसे का, चार रुपये पचपन पैसे का। इसका सेकंड टारगेट होगा चार रुपये अस्सी पैसे का। इसका थर्ड टारगेट होगा पाँच रुपये पंद्रह पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे इसके स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस होगा चार रुपये पच्चीस पैसे का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस जो होगा वो होगा चार रुपये का। इसका थर्ड स्टॉप लॉस होगा तीन रुपये सत्तर पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे डे कैंडल पे। डे कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा चार रुपये सत्तर पैसा का। इसका सेकंड टारगेट होगा पाँच रुपये बीस पैसा का। और इसका जो थर्ड टारगेट होगा वो होगा छः रुपये का। अब हम लोग बात करेंगे इसका स्टॉप लॉस की। तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस हो जाएगा चार रुपये का। इसका सेकंड स्टॉप लॉस हो जाएगा तीन रुपये साठ पैसे का। और इसका थर्ड स्टॉप लॉस हो जाएगा दो रुपये अस्सी पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे वीकली कैंडल पे। वीकली कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा पाँच रुपये बीस पैसा का।
पाँच रुपये बीस पैसा का। और इसका सेकंड जो वीकली टारगेट होगा वो होगा छः रुपये पचास पैसे का। और इसमें मैंने दो टारगेट और दो ही स्टॉप लॉस रखे हैं, तो इसका फर्स्ट स्टॉप लॉस हो जाएगा चार रुपये तीस पैसे का और इसका सेकेंड स्टॉप लॉस होगा तीन रुपये पैंतालीस पैसे का। ठीक है फ्रेंड, अब हम लोग बात करेंगे मंथली कैंडल पे। मंथली कैंडल पे इसका जो फर्स्ट टारगेट होगा वो होगा छः रुपये साठ पैसे का, छः रुपये साठ पैसे का। और इसमें मैंने एक ही टारगेट रखा है और दो स्टॉप लॉस है। इसमें फर्स्ट, फर्स्ट जो होगा स्टॉप लॉस वो होगा तीन रुपये पचास पैसे का और सेकंड होगा दो रुपये दस पैसे का। ठीक है फ्रेंड, इस शेयर पे कोई भी लेटेस्ट न्यूज़ नहीं है फ्रेंड, तो मैं वीडियो के एंड में कोई भी न्यूज़ का स्क्रीनशॉट नहीं दूंगा इस वीडियो पे। तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगी। और मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।